Hello and welcome everyone, welcome to agriculture adda247। मेरा नाम है कृष्णा राजपूत। तो आज हम बत, आ, बात करने वाले हैं उत्तराखंड डबल ओ एग्जाम की, उसके सिलेबस की बात करने वाले हैं। तो क्या करना है, अगर आ, अगर आप भी, पहली बात तो सुन लो, अगर आप भी डबल ए ओ की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, उत्तराखंड डबल ए ओ की तैयारी अगर आप करना चाहते हैं तो आपको सिलेबस देखना पड़ेगा, ठीक है। जो आपकी असिस्टेंट एग्रीकल्चर की जो पोस्ट है उसका सिलेबस भी दिया है कि यानी कि ये ये सिलेबस आपको पढ़ना है, इत, इतने से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो देखिए, जब भी हम किसी भी एग्जाम की तैयारी स्टार्ट करते हैं तो उसमें सबसे पहले हम सिलेबस ही देखते हैं, क्योंकि जब तक आपको सिलेबस पता नहीं होगा तब तक आप तैयारी किस बेस पे करोगे, ठीक है। तो सिलेबस जानना जरूरी है। तो आज हम आपको बताएंगे कि क्या-क्या पूछा जाएगा, इसको कैसे हम कवर करेंगे, कहां से कवर करेंगे, ये सारी बातें हम आपको बताने वाले हैं। तो सेशन को क्या करना है, आपको पूरा देखना है, शुरू से लेकर एंड तक देखना है, ठीक है। क्योंकि भाई आधी बात अगर देखोगे, हमने कहा एग्रोनॉमी, आप, आप छोड़ के चले गए, तो आप आगे की बात कैसे देख पाओगे। तो देखिए, अब हम बात कर लेते हैं सिलेबस की। तो एग्रीकल्चर में काफी सारे सब्जेक्ट्स हैं जो आपके इस एग्जाम में आने वाले हैं। तो अब देखिए, जो आपका सब्जेक्ट है उसमें क्या-क्या आने वाला है, यानी कि अगर हम बात करें एग्रोनॉमी की, तो एग्रोनॉमी में क्या-क्या आएगा, ठीक है, कौन-कौन से टॉपिक पूछे जाएंगे इस एग्जाम में। तो बने रहिए मेरे साथ, स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो देखिए, एग्रोनॉमी में क्या दिया है, यानी एग्रोनॉमी आपको पढ़नी है। देखिए एग्रोनॉमी में दिया क्या क्या है, हम आपको थोड़ा सा बात कर लेते हैं सिलेबस की। जैसे definition and scope of agronomy, ये पढ़ना है आपको, थोड़ा सा बेसिक पढ़ना है। और मैं आपको लेवल बता देता हूं, आप अगर डबल ए ओ की तैयारी करना चाहते हैं तो एग्जाम बहुत ही आ, सिंपल आने वाला है, बेसिक आने वाला है, ज्यादा डेप्थ में नहीं आएगा, इस, इस बात को याद रखेंगे। जब भी देखो सिलेबस थोड़ा ब्रॉड दिया जाता है उसमें उतने ही ज्यादा चांसेस होते हैं बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाने के, ठीक है। वैसे ही है, इसका सिलेबस थो, थोड़ा सा आपको वास्ट दिखाई देगा, क्योंकि भाई देखो पोस्ट भी अच्छी है तो सिलेबस इतना देना कोई वो नहीं है, है ना, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद classification of field crop, general principle of crop production पढ़ना है इसमें, क्लाइमेट के बारे में जानना है, जैसे general principle of crop production में क्लाइमेट हो गया, सॉइल हो गई, है ना, सॉइल प्रिपरेशन हो गया, सीड एंड सोइंग हो गया, टिलेज हो गया, वाटर मैनेजमेंट हो गया, nutrient management, plant protection management, harvesting, threshing and storage, mixed and intercropping, manure, fertiliser, cultivation of, अब इतना पढ़ना है इसमें, इस इसमें इतना पढ़ना है, बात समझ आ रही है। इसके बाद कल्टीवेशन ऑफ कॉमन क्रॉप, आपको सीरियल क्रॉप्स के बारे में पढ़ना है, जैसे पैडी हो गया, मेज हो गया, wheat, barley, oat, sorghum, pearl millet, finger millet, oil seed में rapeseed, mustard, linseed, sunflower, pulse crop में chickpea, field pea, lentil, rajma, और फॉडर क्रॉप में आपको पढ़ना है जैसे ओट, बरसीम, लूसन। देखो कहा जाए तो देखा जाए तो कंप्लीट कंप्लीट फील्ड क्रॉप पढ़नी है, कंप्लीट फील्ड क्रॉप। अब देखो इसको ज्यादा मत मानो, इसको इसको इतना दिया है, जनरल प्रिंसिपल ऑफ जब क्रॉप प्रोडक्शन पढ़ोगे तो छोटे छोटे ये टॉपिक ज्यादा लेंदी नहीं है, इजीली कवर हो जाते हैं ये ये टॉपिक जो है इजीली कवर हो जाते हैं, ज्यादा डिटेल में इनमें जाने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो यानी कि कंप्लीट आपको फसल के बारे में पढ़ना है, क्रॉप प्रोडक्शन पढ़ना है। इसके अलावा हम देख लेते हैं, इसके अलावा जैसे पल्स क्रॉप में चिकपी, फील्ड पी, लेंटिल, राजमा ये हमने बता दिया है। इसके अलावा देखो कैश क्रॉप में पोटैटो, शुगर केन जो है, इनकी क्या क्या पढ़ना है। देखो जो भी आपकी क्रॉप्स है इनकी वैरायटीज पढ़नी है, seed rate, time and method of sowing, irrigation, manure, fertiliser, ठीक है, weed control, insect pest and diseases, harvesting, processing, yield, ये सारी चीजें आपको इसमें पढ़नी है। वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ क्रॉप्स ये पढ़ना है, water require measurement of water discharge ये पढ़ना है, ठीक, अलग टॉपिक है। Prevention of water loss, water जो लॉस है उसको कैसे प्रिवेंट करेंगे, कौन कौन से तरीके हैं, ये पढ़ना है। डिफरेंट मेथड्स ऑफ इरिगेशन जैसे flooding, basin method, border strip method, sprinkler and drip irrigation. <coughs> तो ये टॉपिक जो है वो आपको कवर करने हैं एग्रोनॉमी में। इसके अलावा कुछ करंट अफेयर्स आएगी, इससे रिलेटेड क्रॉप से रिलेटेड करंट अफेयर्स है, कोई मान लो प्रोजेक्ट चलाया गया है, कोई प्रोग्राम चलाया गया है, या इसके ऊपर कोई स्कीम चलाई गई है, या कोई नई वैरायटी रिलीज हुई है, तो इससे रिलेटेड जो है वो इसके करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो करंट अफेयर्स आप पढ़ सकते हो, संदीप सर की सुबह क्लास चलती है, वो करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं, उससे आप करंट अफेयर्स कवर कर सकते हो। या एक बुक भी आई है the agree pulse, उसमें करंट अफेयर्स को कवर किया गया है, उससे भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है। वो adda247 के एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, तो जाके आप ले सकते हो वहां से। हॉर्टिकल्चर में बात करें, हॉर्टिकल्चर आपकी कंप्लीट हॉर्टिकल्चर आने वाली है। कंप्लीट का मतलब है इसमें ऑलमोस्ट सारी चीजें कवर की गई, मैं आपको बता देता हूं। जैसे study and cultivation practices of major horticulture crops, जिसमें वेजिटेबल में potato, chilli, tomato, cauliflower, broccoli, broccoli हो गया, ठीक है, और और क्या क्या पढ़ना है, ब्रोकली, अनियन हो गया, okra, radish, carrot, pea, cucumber, sweet potato. Fruit crop में आपको पढ़ना है मैंगो, बनाना, मेजर क्रॉप ही citrus, papaya, guava, grapes, लीची, एप्पल हो गया, pear, peach, apricot, almond, kiwi, strawberry, raspberry, ये सारे क्रॉप्स आपको फ्रूट क्रॉप में पढ़नी है। यानी कि फ्रूट साइंस में इतनी सारी क्रॉप्स पढ़नी है आपको। बहुत सारी क्रॉप्स हैं हॉर्टिकल्चर में, आप देखोगे फ्रूट साइंस में बहुत सारी क्रॉप्स हैं, वेजिटेबल साइंस में बहुत सारी क्रॉप हैं, लेकिन भाई इस एग्जाम में ये लोग कह रहे हैं कि भाई इतनी क्रॉप्स पढ़ लो, इसमें से हम क्वेश्चन पूछेंगे, बस बात खत्म। अगर आप इतनी पढ़ लेते हो तो ठीक है, आ जाओ भाई, है ना, इतने से ही क्वेश्चन पूछेंगे हम। इसके बाद हम बात करें प्लांटेशन क्रॉप की, तो प्लांटेशन क्रॉप में जैसे आपका कैश्यू नट हो गया, tea, coffee, flower, tea coffee, ठीक, इतनी। फ्लावर क्रॉप में आपको ग्लेडियोलस पढ़ना है, क्राइजेंथेमम पढ़ना है, मैरीगोल्ड, रोज, लिलीज पढ़ना है, ट्यूलिप पढ़ना है, ठीक है, ये पढ़ना है, इसबगोल। इसके बाद हम बात करेंगे medicinal and aromatic plant, MAP का मतलब है मेडिसिनल एंड एरोमेटिक प्लांट। इसमें क्या क्या पढ़ना है, है ना, ये रुवो, रुवोल्फिया पढ़ना है, ईसबगोल के बारे में, एलोवेरा के बारे में, है ना, सेना के बारे में, लेमन ग्रास हो गया, वेटिवर ग्रास एंड सिट्रोनेला, इसके बारे में पढ़ना है। इसके बाद दिया जा, अगला क्या दिया है, क्या पढ़ना है, plant and plant pre and post harvest management factor affecting and crops and their produce, इसका sir factor affecting crop production ये पढ़ना है और आपको पोस्ट हार्वेस्टिंग पढ़नी है। इसके बाद हाई टेक हॉर्टिकल्चर मैनेजमेंट के बारे में थोड़ा सा है टॉपिक, आराम से पढ़ सकते हो। Value addition of horticultural crops, value addition पढ़ना है। अब देखो इनमें आपको क्या क्या पढ़ना है, मैं आपको हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स का थोड़ा सा बता देता हूं। जितनी भी हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स हैं इनकी वैरायटी आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि वैरायटीज ही पूछी जाती हैं। वैरायटीज के अलावा एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं आपके प्रोपोगेशन से कि भाई किस फ्रूट क्रॉप का प्रोपोगेशन किससे किया जाता है। अगर हम वेजिटेबल वेजिटेबल की बात करें तो वेजिटेबल्स में देखो सीड रेट पूछी जाती है, सीड रेट होगी, वैरायटी हो गई, ठीक है। आ, थोड़ा बहुत क्वेश्चन कभी कभी सॉइल से रिलेटेड पूछ ले जाते हैं, नहीं तो नहीं आएंगे, मोस्टली क्वेश्चन इसी से आते हैं। बाकी साइंटिफिक नेम आपको सारे आने चाहिए, बेसिक ही पढ़ना है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बेसिक ही पढ़ना है, ठीक है, बेसिक ही क्वेश्चन आते हैं। आप पुराना पेपर, ओल्ड पेपर उठा के देखना, उसमें सारा बेसिक पूछा गया, सारा बेसिक पूछा गया है। अगर आपने सारे टॉपिक के थोड़े थोड़ी चीजें पढ़ ली ना तो आपका समझ लो सिलेक्शन यूं हो जाएगा। जब सिलेक्शन हो जाएगा तो फिर काम बन जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो हॉर्टिकल्चर में सिर्फ आपको इतना, इतना पढ़ना है और इससे रिलेटेड करंट अफेयर्स पढ़नी है, इससे रिलेटेड जो है वो करंट अफेयर्स पढ़नी है। करंट अफेयर्स तो पढ़ ही लोगे और बाकी हमने आपको इलाज बता दिया करंट अफेयर का। इसके बाद आ जाता है आपका सॉइल साइंस। <coughs> अगर आपको कंप्लीट सॉइल साइंस कवर करनी है, कंप्लीट सॉइल साइंस कवर करनी है तो आप 12 बजे, 12 बजे जो है अर्जुन होती है, अर्जुन क्लास होती है, इसी चैनल पे होगी, agriculture adda247 पे, उसमें हम सॉइल साइंस कवर करा चुके हैं, एक बार करा चुके हैं। तो अगर आपको कंप्लीट करनी है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, आप 1 से 30 लेक्चर देख लेना, बात खत्म। तीस तीस मिनट के होंगे, आराम से ये खत्म हो जाएंगे, कंप्लीट सॉइल साइंस फिनिश। इसमें जितने भी टॉपिक दिए हैं ना, जितने भी टॉपिक दिए हैं सबके मैंने एमसीक्यूज टॉपिक वाइज कराए हैं। तो अगर आप एक एक बार देख लोगे ना, 1.5x पे देख लोगे तब भी सर भला हो जाएगा, ये बात लिख के ले लो, उससे क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। पूरा सिलेबस पढ़ाया है मैंने। तो देखो इसमें देख लेते हैं सॉइल साइंस में पढ़ना क्या क्या है। देखो पढ़ना क्या क्या है, सॉइल, सॉइल के बारे में पढ़नी, ओरिजिन कैसे हुई है, classification of loam, silt, clay, sandy loam, physical and chemical property of soil. Physical में बहुत सारी प्रॉपर्टी आती है, सॉइल टेक्सचर, स्ट्रक्चर है ना, पोरोसिटी है ना, बल्क डेंसिटी, पार्टिकल डेंसिटी, ये सारी प्रॉपर्टी पढ़नी है। पूरी केमिकल प्रॉपर्टी पढ़नी है, ठीक है। सॉइल प्रोफाइल के बारे में जानना है, कंपोजिशन के बारे में जानना है, हेल्थ इंप्रूवमेंट के बारे में जानना है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में, बायोलॉजिकल। देखो Physical chemical biological property, सीधा पूरा कह दिया है इन लोगों ने कि पूरी सॉइल साइंस पढ़ के आओ, पूरी सॉइल साइंस पढ़ के आओ। इसके अलावा एक्स्ट्रा क्या रहेगा? एक्स्ट्रा रहेगा नाइट्रोजन साइकिल, न्यूट्रिएंट हम पढ़ा चुके हैं, उसमें करवाया है मैंने, nitrogen, potassium and organic, organic and inorganic fertilizer, their effect on soil and application method, ये भी करवाए गए हैं। आराम से फर्टिलाइजर वाला पूरा टॉपिक हमने कंप्लीट कराया है। इसके अलावा फार्म यार्ड मैन्योर यानी मैन्योर आपकी पूरी पढ़नी है, compost, green manure, problematic soil and their management, इसके भी हमने तीन से चार लेक्चर लिए हैं, तीन से चार लेक्चर में प्रॉब्लमेटिक सॉइल को कवर किया है। तो ये सारी चीजें आपको सॉइल इरोजन हो गया है ना, ये तो कंजर्वेशन का पार्ट है, ये भी करवाया है, ये स्टार्टिंग में ही हमने करवा दिया था। और इंटीग्रेटेड प्लांट न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, अगर आप न्यूट्रिएंट और फर्टिलाइजर मैन्योर कंपोस्ट पढ़ लोगे तो आईएनएम अपने आप कर लोगे, आई आईएनएम से ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आते। बात समझ में आ रही है? इसका करंट, करंट ज्यादा नहीं पूछा जाता, इसका नहीं पूछा जाएगा, नहीं ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं। बस थोड़ा सा सॉइल हेल्थ कार्ड के बारे में थोड़ा पढ़ लेना, हो सकता है सॉइल हेल्थ कार्ड से रिलेटेड आ, कोई क्वेश्चन आ जाए। आप समझ में आ रही है? टेस्टिंग से आ सकता है, सॉइल टेस्टिंग से कोई क्वेश्चन आ सकता है। तो इस तरह के जो है ध्यान रखने हैं क्वेश्चन। इसके अलावा देखो अब हम बात करेंगे प्लांट प्रोटेक्शन की। अब प्लांट प्रोटेक्शन में देखो क्या क्या पढ़ना है, कैसे मिलेगा, ठीक है, प्रतिभा मैम आपको पढ़ाएंगी, है ना, नहीं तो उनकी क्लास चलती है उड़ान, उसमें देख सकते हो, ठीक है। हर फैकल्टी की अलग अलग सब्जेक्ट की क्लास चलती है, इसी यूट्यूब चैनल पर आप जाके सर्च कर लेना, अलग अलग फैकल्टी अलग अलग कंटेंट को डिलीवर करती है, है ना, अच्छे से डिलीवर किया जाता है, समझाया जाता है क्लास में, और एमसीक्यूज के टाइप बताए जाते हैं कि भाई इस टाइप के पूछे जा सकते हैं एग्रीकल्चर एग्जाम्स में। बात समझ में आ रही है? ओके, अब हम बात करेंगे प्लांट प्रोटेक्शन की। देखो इसमें इंसेक्ट एनाटॉमी पढ़नी है, जिसमें मॉर्फोलॉजी, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, excretory system, reproductive system, circulatory system, respiratory system and nervous system, ठीक। General introduction to phylum Arthropoda, class Insecta, storage grain grain and pest and their management पढ़ना है, बी कीपिंग पढ़नी है, सेरीकल्चर पढ़ना है। इसके अलावा classification of plant diseases according to cause and occurrence, ठीक है, इसके आधार पे हम प्लांट डिजीज का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे और अकरेंस के अनुसार, ठीक है। इसके बाद प्लांट पैथोजन के बारे में पढ़ना है, वायरस क्या होता है, बैक्टीरिया क्या होता है, फंजाई क्या होता है, कितने टाइप के हैं। तो फंजाई में सिर्फ आपको एल्व्यूगा, एल्व्यूगो, एरिसाइफी, अस्टिलेगो, क्लेविसेप्स एंड पक्सीनिया के बारे में पढ़ना है, इतने, इतने के बारे में पढ़ना है। बात समझ में आ रही है? हम्म। इसके बाद diagnostic characteristics of following genera, Phytophthora के आपको करेक्टर पढ़ने हैं, परनोस्पोरा के पढ़ने हैं, स्क्लेरोस्पोरा के, अस्टिलेगो के, है ना, स्फेलो स्फेलोथीका के, टोलिपोस्पोरियम के पढ़ने हैं, मेलानोम स्पोरियम, अल्टरनेरियम। देखो काफी वास्ट सिलेबस है, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। इसके अलावा इसके अलावा introduction of pesticide and their formation and formulation application, integrated pest and disease management. तो आप देखो इसमें से सिर्फ क्या करना मैं आपको बता देता हूं। डिजीजेस की जानकारी जो है जनरल देख लेना आप लोग, बेसिक जानकारी देख लेना कि किस ऑर्गेनिज्म की वजह से कौन सा डिजीज होता है, इस डिजीज को कौन सा वेक्टर फैलाता है, वायरस वायरस के बारे में पढ़ लेना, थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना, आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। ये सिलेबस देख के भागना नहीं है, सिलेबस देख के भागना नहीं है भाई। देखो अगर आप अच्छी पोस्ट पे जाना चाहते हो, आप भी चाहते हो कि भाई आ, हमारा आ, हमारा सिलेक्शन अच्छे एग्जाम में हो, है ना, हमारी थोड़ी सी पावरफुल नौकरी मिले, है ना, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी सर। कोई भी आप कोई भी एग्रीकल्चर का एग्जाम उठा के देख लो, एग्रीकल्चर छोड़ दो सर, कोई भी एग्जाम उठा के देख लो, आसान कोई नहीं है, चाहे वो ठीक है ट्वेल्थ लेवल का हो चाहे वो एमएससी लेवल का हो, आसान ट्वेल्थ वाला भी नहीं है, ठीक है, ट्वेल्थ वाला भी आसान नहीं है, सब कुछ कठिन है निकालना, सब कुछ आसान नहीं है भाई। सबकी तैयारी, हर एग्जाम की तैयारी हर स्टूडेंट कर रहा है, तो सिलेबस देख के भागना नहीं है कि सर इतना ज्यादा सिलेबस तो हम तो यूपीएससी की तैयारी कर लेंगे। भाई पढ़ना पड़ेगा इतना। और यही देखो टैलेंट आपको दिखाना है कि कम समय में तैयारी कैसे हो सकती है, ठीक है। जब आप ये ठान लेते हो तो फिर आपको हो सकता है मदद की जरूरत पड़ जाए, हेल्प की जरूरत पड़ जाए, टीचर्स की जरूरत पड़ जाए, तो हम लोग अवेलेबल हैं, don't worry, उसकी तुम टेंशन मत लेना, ठीक है। कैसे सिलेबस कवर होगा वो हम बताएंगे आपको। इसके अलावा क्रॉप इंप्रूवमेंट के बारे में पढ़ना है, क्रॉप इंप्रूवमेंट, ठीक है। क्रॉप इंप्रूवमेंट में मेंडल्स लॉ के बारे में, मेंडल्स लॉ ऑफ हेरिडिटी, जो भी दो तीन लॉ हैं उनके बारे में पढ़ लेना है। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में, meiosis, mitosis, linkage, crossing over type, mechanism and significance, nucleic acid as a genetic material, इसके बारे में structure, replication, genetic code, translation, mutation, spontaneous, ठीक है। तो इन सभी के बारे में आपको पढ़ना है अच्छे से। बहुत छोटे छोटे टॉपिक हैं, आसानी से हो जाएंगे। मैंने कहा कि कोई टॉपिक उठाना है तो टॉपिक में ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है। फर्टिलाइजर अगर उठा रहे हो तो फर्टिलाइजर का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखो, क्या होते हैं फर्टिलाइजर, थोड़ा क्लासिफिकेशन देखो और थोड़ा सा कंपोजिशन देख लेना। फर्टिलाइजर का ये कंपोजिशन है, बात खत्म। किस किस मेथड से अप्लाई करते हैं, बात खत्म। न्यूट्रिएंट कितने आ, कितने होते हैं, क्या किसका कौन सा फंक्शन है, इससे होने वाले डिसऑर्डर, बात खत्म। इसी तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं। क्वेश्चंस ज्यादा लेंदी नहीं होंगे, ठीक है, बहुत ही आसान होंगे। अगर आप इन टॉपिक को थोड़ा थोड़ा बेसिक ओवरव्यू पढ़ लोगे तो बात सिलेक्शन हो जाएगा सर, डेफिनेटली सिलेक्शन हो जाएगा और हाईली चांसेस हैं इसमें सिलेक्शन के। तो अभी तक अगर नहीं सोचा है ना तो सोच लो भाई, तैयारी करना स्टार्ट कर दो, ठीक है, तैयारी करो इसकी। और कोई ना कोई देखो आपको टारगेट फिक्स करना पड़ेगा, अदरवाइज क्या होगा, ठीक है। हाँ, हाँ और भी दिया है, देखो, हाँ थोड़ा सा और दिया है इसमें, इसमें थोड़ा और दिया है क्रॉप इंप्रूवमेंट में, आ, जैसे सेक्स क्रोमोसोम पढ़ने and its determination in man, Drosophila, sex link character पढ़ना है, केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट, यहां पर जो है वो आपकी बायोकेमिस्ट्री स्टार्ट हो जाती है। केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट जिसमें ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, सुक्रोज है ना, इनके बारे में बेसिक जानना है, इनके बारे में बेसिक जानना है। अमीनो एसिड पढ़ने हैं, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल, ठीक है। फैटी फैटी एसिड पढ़ने हैं जिसमें विटामिन ए, डी, ई, के है ना, thiamine, riboflavin, nicotine acid, plant growth substance यानी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के बारे में पढ़ना है। फोटो पीरियडिज्म, वर्नलाइजेशन, ये बहुत छोटे छोटे टॉपिक हैं, बहुत ही छोटे छोटे हैं, ये तुरंत डेफिनेशन के माध्यम से कवर हो जाएंगे। फोटो पीरियडिज्म में C three sorry short day, long day plant, day neutral क्या होते हैं, इनके एग्जाम्पल क्या है, बात खत्म हो गई। वर्नलाइजेशन क्या होता है और क्यों रिक्वायरमेंट होती है वर्नलाइजेशन की, इतना पढ़ना है, ठीक है। यानी कि मेरे कहने का मतलब है कि जो भी आपको सिलेबस दिख रहा है इसके बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ना है। बात समझ में आ रही है। इसके अलावा mode of reproduction in crop plants in relation to breeding technique, ठीक है, इसको मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पढ़ लेना है आपको। uh, इसके बाद genetics consequences of self and cross pollination, pollinated crops, plant introduction and exploration, breeding self pollinated crop, population improvement, mass selection के बारे में, रिकरेंट सिलेक्शन, ठीक है। ब्रीडिंग के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना है, जितने भी आ, आपके आ, जो भी मेथड्स हैं ब्रीडिंग के उनके बारे में बेसिक बेसिक जान लेना है कि भाई ये मेथड सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप के लिए सुटेबल है या यूज किया जाता है और ये मेथड क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप में यूज किया जाता है। इसी तरह पढ़ना है, ज्यादा डिटेल में थोड़ी जाना है भाई, ठीक है। सिलेक्शन के लिए पढ़ना है इसमें, ठीक है। चलिए ओके, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आ जाती है आपकी एनिमल साइंसेस। एनिमल साइंसेस के बाद है आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, इसके बाद एग्रीकल्चर एक्सटेंशन। देखो एक एक करके हम थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, अब ज्यादा समय नहीं है, है ना। तो ये क्रॉप इंप्रूवमेंट हो गया। इसके बाद एनिमल साइंसेस में आपको सारी चीज पढ़नी है। एनिमल साइंसेस में आपको एनिमल्स के बारे में जो भी है, काऊ है, बफेलो है, पिग है, ठीक है, गोट है, इन सभी के बारे में मेजर ब्रीड है जो cow, buffalo, goat, sheep, poultry and pig, इनकी क्या है मेजर ब्रीड के बारे में पढ़ना है। मेजर ब्रीड की क्या क्या पढ़नी है इसमें देखो आप, ठीक है। और physiology and anatomy of cow, buffalo, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड। जब आप ये एनिमल्स को पढ़ोगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। फिर आपको मिल्क के बारे में पढ़ना है, मिल्क किससे बना है, मतलब मिल्क में मिल्क का कंपोजिशन क्या है, ठीक है, इसमें कौन सी विटामिन ज्यादा है कम है, तो यानी कि मिल्क के बारे में भी आपको बेसिक पढ़ना है। इसके बाद मिल्क प्रोडक्ट के बारे में पढ़ना है, पनीर, चीना हो गया, घी हो गया, खोया हो गया, दही हो गया, क्रीम, बटर, आइसक्रीम। इसके बाद एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग पढ़नी है। एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग जो है, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में आपको क्या क्या पढ़ना है देखो मैं बता देता हूं थोड़ा सा।
स्टील के बारे में पढ़ना है, आयरन के बारे में पढ़ना है, प्लास्टिक के बारे में पढ़ना है, इनके टाइप पढ़ने हैं। इसके बाद प्लाऊ पढ़ लेने हैं, जैसे इंडिजीनस प्लाऊ हो गया, चिजल प्लाऊ हो गया, प्लाऊ के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है, आपको आसानी से समझ में। Classification of tractors, classification of tractors, ठीक है, और इनके कंपोनेंट क्या क्या है, जैसे स्टीयरिंग, क्लच हो गया, ट्रांसमिशन गियर हो गया, तो इनके बारे में भी पढ़ना है थोड़ा सा। एग्रीकल्चर एक्सटेंशन एंड इकोनॉमिक्स, ठीक है, ये भी पढ़ना है, इसमें काफी सारे प्रोग्राम्स आएंगे। मेनली आप लोग प्रोग्राम्स पढ़ लेना, जैसे ट्रेनिंग एंड विजिट प्रोग्राम हो गया, कब चलाया गया है ना, नेशनल डेमोन्स्ट्रेशन प्रोग्राम हो गया, आईआरडीपी हो गया, ट्रेनिंग एंड विजिट सिस्टम है ना, आत्मा हो गया, सीडीपी हो गया। तो यानी कि जितने भी प्रोग्राम्स हैं जो भी इंपॉर्टेंट इसमें दिए हैं सिलेबस, <coughs> ठीक है, <coughs> तो उससे आप लोग थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना। एग्रीकल्चर स्टैटिक्स में एग्रीकल्चर स्टैटिक्स पढ़ लेना। इसके बाद लास्ट में एक यूनिट है उत्तराखंड एग्रीकल्चर। उत्तराखंड एग्रीकल्चर का मतलब यह है कि उसमें आपको बेसिक जानकारी पढ़नी है, physiographic zone of UK and their attributes, major produce and livestock, इनके बारे में सॉइल टाइप क्या है यहाँ का, तो यानी कि इनके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको करंट करंट का डेटा देख लेना है और उत्तराखंड के थोड़ा सा ज्योग्राफी आपको देख लेनी है। ज्योग्राफी का मतलब सॉइल का टाइप, कहां पर कौन सी क्रॉप ग्रो की जाती है, ठीक है, यहाँ पर सबसे ज्यादा क्या यूज किया जाता है, कौन सी क्रॉप ग्रो की जाती है, तो इस तरह का थोड़ा सा पढ़ लेंगे बेसिक, वो आपको किसी भी वेबसाइट से मिल जाएगा, नहीं तो हम लोग प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है, हाँ अपने कोर्सेस में जो है वो इससे रिलेटेड चीजें प्रोवाइड करा देंगे, उसकी टेंशन मत लो। तो ये सारा सिलेबस है, तो आपको थोड़ा सा इसमें वाइड दिख रहा होगा, वास्ट दिख रहा होगा कि सर सिलेबस बहुत ज्यादा है, सिलेबस ज्यादा नहीं है सर। इसको इन लोगों ने क्या किया, अगर हम यहाँ पर सिर्फ लिख देते एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, हम लिख देते सिर्फ एग्रोनॉमी, तो आपको छोटा लगता है, अरे एग्रोनॉमी तो पढ़नी है। इन लोगों ने क्या किया, उसके अंदर वाली चीजें डाल दी कि भाई ये ये पढ़ लो, और आसान कर दिया है। अगर वो कंप्लीट एग्रोनॉमी की बात करता तो आपको 11 यूनिट पढ़नी पड़ती। इसने कंप्लीट एग्रोनॉमी की बात नहीं की है, इसने कहा कि कुछ पार्ट पढ़ लो, इतना पढ़ के आ जाओगे तो भाई हम देख लेंगे तुमको, या इतने से पेपर हम बना के देख लेंगे, अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। बात समझ में आ रही है हम क्या कह रहे हैं? तो याद रखेंगे, सिलेक्शन लेने के लिए आपको क्या है, सिलेबस खत्म करना पड़ेगा। अगर आप सिलेबस खुद नहीं खत्म कर पाते हो तो हमारे पास आ जाना, हम लोग सिलेबस खत्म करके देंगे तुम्हें और पूरा कंप्लीट करके देंगे कि भाई इस तरह जो है वो आपके एग्जाम में आने वाला है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, नहीं तो खुद पढ़ना चाहते हो तो खुद पढ़ना स्टार्ट कर दो, आज ही से स्टार्ट कर दो, सिलेबस वाइज करो, ठीक है। अब इस सिलेबस को आप लोग निकलवा लेना, ठीक है, और जो है तो अपने रूम में जो स्टडी रूम है वहां पर इसको लगा लेना, जिससे कि आपको आइडिया रहेगा कि भाई इतना सिलेबस पढ़ना है तो हमें थोड़ा सा अलग टैक्टिक्स यूज करनी पड़ेगी इस सिलेबस को खत्म करने के लिए। क्योंकि अगर आप ये नहीं देखोगे, आप ऑब्जर्व नहीं करोगे डेली कि हमारा कितना सिलेबस खत्म हुआ है, क्या क्या पढ़े क्या क्या नहीं पढ़े, या हमें पता ही नहीं है सिलेबस क्या है, तो फिर तैयारी सर कैसे कर पाओगे आप? आपको तो पता होना चाहिए ना कि इस एग्जाम का सिलेबस क्या है।
ठीक है, तो तैयारी कर दो भैया स्टार्ट। ठीक है, आपके पास बेहतरीन मौका है और फॉर्म भरना आज से स्टार्ट हो गया है, तो फॉर्म डाल दो। ठीक है, इसके पेपर, इसका पेपर जल्दी उसमें दे रहे हैं कि एक्सपेक्टेड डेट जो है वो आ, जल्दी है, मतलब एक दो महीने में हम करा लेंगे, लेकिन बढ़ेगा थोड़ा बहुत, बहुत बढ़ेगा, अब ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि डेफिनेटली बढ़ेगा। ठीक है, इतने जल्दी पेपर नहीं हो सकता है, बट आप लोग मान के चलो कि भाई कम से कम समय में ये एग्जाम होने वाला है। ठीक है, तो चलिए तैयारी कर दो स्टार्ट। अगर आपने अभी तक तैयारी को स्टार्ट नहीं किया है एक बेहतरीन तरीके से, एक नए मोड में, ठीक है। और हाँ, थोड़ा सा हमने जब बताया भी है कि समय के अनुसार ज्यादा आपको डिटेल में नहीं जाना है, ठीक, आप बेसिक बेसिक पढ़ते जाओ और सिलेक्शन डेफिनेटली हो जाएगा। ठीक है, पीवाईक्यूज जो है वो आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगे बहुत जल्दी, ठीक है, तो वो आप लोग देख लेना। तो चलिए हम लोग बताते हैं। देखो हाँ, जो आपका जो आ, उत्तराखंड डबल एओ का एग्जाम है, इसका हमारे हमारे पास कोर्स भी है, आपको कोर्स में इनरोल करना चाहो तो कोर्स में कर सकते हो। सिंपली क्या करना है, एप्लीकेशन डाउनलोड करना है adda247, ठीक है, वो आप प्ले स्टोर पे देख लेना, नहीं तो इसी वीडियो के नीचे लिंक दी होगी, उससे डाउनलोड कर लेना, या गूगल पे सर्च करना adda247, जैसे ही सर्च करोगे वैसे ही इस तरह का प्रीफेस खुल के आ जाएगा। तो यहां पर लिखा होगा adda247 India largest learning platform, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ऑल कोर्सेस में जाएंगे। ऑल कोर्सेस में गए, ऑल कोर्सेस में जाने के बाद इस पे क्लिक करना है गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स, इस पे क्लिक कर दोगे तो इस तरह, इस तरह लिखा आएगा। देखो SSC, railway, teaching, UPSC, defence. तो इधर देखो एग्रीकल्चर लिखा होगा, भाई एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हो तो एग्रीकल्चर पे क्लिक करेंगे हम। हाँ, एग्रीकल्चर पे क्लिक करने के बाद यहां पर लिखा है उत्तराखंड एग्री एग्जाम, ये लिखा हुआ है उत्तराखंड एग्री एग्जाम। तो अगर आपको एनरोल करना है तो सिंपली इस पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद इधर दिया है UKSSSC assistant agriculture officer double AO, ठीक है, इसका बैच जो है स्टार्ट हो चुका है, जल्दी अभी स्टार्ट हुआ है 26 सितंबर से, ठीक है, हम्म ओके। तो इसमें एनरोल करने के लिए सिंपली इस पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद बाय now पे जाएंगे। बाय now पे जाने के बाद आपको कोड लगाना है Y826A। इससे क्या होगा, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट यानी 80% डिस्काउंट मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा? 80% डिस्काउंट। तो 80% डिस्काउंट के साथ आपको ये बैच मिल जाएगा बत्तीस सौ पैंसठ रुपए में। एप्लीकेशन से ऐप से करोगे तो ये कोर्स आपको और भी सस्ता मिल जाएगा। कोड अप्लाई करना है Y826A, ये कोड में आपको 80% डिस्काउंट मिलेगा। वैलिडिटी जो है 12 महीने रहेगी, यानी एक साल तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। अगर आज इनरोल करते हो तो आज से 12 महीने बाद आपकी वैलिडिटी, वैलिडिटी खत्म होगी, 12 महीने बाद, है ना। ऐसा नहीं कि सर ये जिस डेट से स्टार्ट हुआ उस डेट से स्टार्ट नहीं, जब से आप इनरोल करते हो तब से। ओके, तो जाइए एनरोल करिए और बाकी का इसमें सब कुछ दिया हुआ है, आप चेक कर सकते हो कि इसमें कौन कौन सी फैकल्टी आपको पढ़ाएगी। ये सारी फैकल्टी आपको पढ़ाने वाली संदीप सर, आकाश सर, है ना, प्रतिभा मैम, है ना, मैं पढ़ाऊंगा, हिना मैम और आज सुधांशु सर आपको पढ़ाएँगे, ठीक है। बाकी इसमें सारा कुछ ऐड है, क्या क्या मिलने वाला है इसमें सब कुछ दिया है। इस बैच के बारे में आप जान के देख सकते हो जाके, ठीक है। स्टडी प्लान चेक कर लेना, स्टडी प्लान दिया इधर, ठीक है, और इधर क्लिक करोगे तो स्टडी प्लान आपका आ जाएगा, कब कौन से बैच की क्लास चलती है, तो ये सारा कुछ इसमें दिया होगा। तो चलिए, तो जिसको भी भैया इनरोल करना है वो इनरोल कर सकता है, ठीक है। और हमने बता दिया है 80% डिस्काउंट है अभी, है ना, 80% डिस्काउंट है। कोड आपको याद रखना है Y826A। Okay, thank you, tata, bye bye, take care, okay.